नमस्कार दोस्तों, All Exam Guide Guru के यूट्यूब चैनल पर मेरा नाम है सुजीत पांडे, आप सभी का स्वागत करता हूं। यहां पर आपके लिए हिस्ट्री के क्वेश्चन लेकर आए हैं, बार बार रिपीटेड 30 साल से जो पूछे जा रहे हैं। 100 क्वेश्चन है, सुपर फास्ट स्पीड रहेगी, बिल्कुल समय बर्बाद नहीं होगा। यदि आप लोग चाहते हैं कि जल्दी जल्दी सौ सौ क्वेश्चन पढ़ना, चैनल से जुड़ जाइएगा और 50 प्रश्न सही करके दिखाइएगा, ठीक है। बिना देर के हुए करते हैं स्टार्ट। पहला क्वेश्चन देखिए क्या पूछा गया है। इसमें आपसे पूछा गया है, भारत में पहली बार किसके शासनकाल में रुपए का सिक्का ढाला गया था? तो सबसे पहले रुपए का सिक्का ढाला गया था आपका option number B Sher Shah Suri के शासनकाल में। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर है। अद्वैत के सिद्धांत के प्रतिपादक कौन है? तो अद्वैत का सिद्धांत यहां पर राइट आंसर हो जाएगा श्री शंकराचार्य जी ने दिया है। Option number B Shri Shankaracharya ji right answer है। किस देवता के लिए पुरंदर शब्द का प्रयोग ऋग्वेद में हुआ है? तो पुरंदर ये कहा गया है इंद्र देवता को। ऑप्शन नंबर ए इंद्र देवता को कहा गया है क्या? पुरंदर। महावीर किस राजघराने में पैदा हुए थे? तो महावीर जी जो थे, राइट आंसर हो जाएगा, ये आपके पैदा हुए थे क्षत्रिय राजघराने में। ऑप्शन नंबर बी क्षत्रिय राजघराने में राइट आंसर हो जाएगा महावीर जी के लिए। फैजी निम्नलिखित में से किसके दरबार में रहा था? तो फैजी जो थे ये बहुत फेमस हैं, ये किस चीज से संबंधित हैं आप बताइए। ये थे अकबर के दरबार में। ये क्या थे? अकबर के नवरत्नों में से एक थे या नहीं? और ये यदि अकबर के नवरत्नों में से एक थे तो ये इनके पास कौन सी पदवी थी? सिखवाद या सिखिज्म का प्रवर्तन कब हुआ था? तो सिखिज्म का जो प्रवर्तन हुआ था वो हुआ था आपका 1500 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी 1500 ईस्वी राइट आंसर हो जाएगा। भारत, प्राचीन भारत का महान विधि निर्माता कौन माना जाता है? तो प्राचीन भारत का महान विधि निर्माता मनु को कहा जाता है। ऑप्शन नंबर बी मनु प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। किस युद्ध से फ्लोरेंस नाइटिंगेल का नाम संबंधित है? तो फ्लोरेंस नाइटिंगेल ये संबंधित है क्रीमियन युद्ध से। ऑप्शन नंबर सी क्रीमियन युद्ध राइट आंसर हो जाएगा। जलियांवाला बाग कांड कब हुआ था? तो जलियांवाला बाग कांड ये हुआ था आपका 1919 ईस्वी में। Option number B right answer है। पानीपत का प्रथम युद्ध किनके बीच में लड़ा गया था? तो पानीपत का जो पहला युद्ध हुआ था सबसे पहला, वो लड़ा गया था बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है, बाबर इब्राहिम लोधी। ब्रिटिश सरकार ने पहली बार यह घोषणा की थी कि उसकी मंशा भारत में धीरे धीरे एक उत्तरदायी सरकार बनाने की है। यह घोषणा किसके द्वारा की गई थी? तो यह घोषणा जो हुई थी ये हुई थी आपकी अगस्त 1917 की घोषणा के तहत। ऑप्शन नंबर डी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। सांची किसकी कला व मूर्ति कला का निरूपण करता है? तो जो सांची है ये निरूपण करता है, राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर क्या? ऑप्शन नंबर बी बौद्ध धर्म से संबंधित है, बौद्ध धर्म का स्तूप है। ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल राइट आंसर है। मुगल साम्राज्य के संस्थापक इनमें से कौन थे? तो मुगल साम्राज्य के संस्थापक यहाँ पर ऑप्शन दिया गया है, राइट आंसर हो जाएगा Babur. Option number C Babur right answer हो जाएगा। 100 साल का युद्ध किसके बीच लड़ा गया था? तो 100 साल का युद्ध जो ये युद्ध था ये लड़ा गया था आपका फ्रांस और इंग्लैंड के बीच। Option number C France England प्रश्न के लिए राइट आंसर है।
कर्नाटक का कौन सा स्थान जैन की काशी के नाम से जाना जाता है? तो कर्नाटक का जो स्थान है यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका मुदुविदर, ये जैनों की काशी कहा जाता है, Mudubidar, option number A right answer है। हम्पी किस राज्य का अवशेष है? तो हम्पी जो है यहां पर राइट आंसर हो जाएगा, ये अवशेष है आपका विजयनगर राज्य का, ऑप्शन नंबर सी विजयनगर राज्य से संबंधित है हम्पी। आयुर्वेद का पिता किसे कहा जाता है? तो आयुर्वेद का पिता यहां पर राइट आंसर हो जाएगा आपका चरक को कहा जाता है, ऑप्शन नंबर बी चरक आयुर्वेद के पिता के रूप में माने जाते हैं। कर्म ही पूजा है उक्ति किसने कहा था? तो कर्म ही पूजा है ये कहा था महात्मा गांधी जी ने, option number A right answer है। विजयनगर राज्य का अवशेष स्थित है, तो विजयनगर राज्य की जो अवशेष हैं वो स्थित है आपके हम्पी में, option number B Hampi right answer हो जाएगा। बीजापुर का गोल गुंबज मकबरा किससे संबंधित है? तो बीजापुर का पुर का गोल गुंबज मकबरा ये संबंधित है आपका मोहम्मद आदिल शाह से, option number B right answer है। वास्को डी गामा अपनी कैप ऑफ गुड होप की जल यात्रा की परिक्रमा के बाद भारतीय समुद्रिक सीमा में मई उन्नीस चौदह सौ अंठानवे में पहुंचा था। कहां पर पहुंचा था? तो इसने कैप ऑफ गुड होप की यात्रा की, जल यात्रा की और भारतीय सामुद्रिक सीमा में कालीकट पर पहुंचा था। Option number C right answer हो जाएगा। वेलूर और हलेबीड में निर्माण किए गए मंदिर कौन सी शताब्दी के हैं? तो बेलूर और हलेबीड में ऑप्शन नंबर ए बारहवीं शताब्दी के मंदिर हैं, ऑप्शन नंबर ए यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। दास प्रथा के उन्मूलन से संबंधित गवर्नर जनरल कौन थे? तो दास प्रथा के उन्मूलन से संबंधित गवर्नर जनरल आपके थे Ellenborough, option number B Ellenborough प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। वाडियार कहाँ के शासक थे? तो जो वाडियार थे ये शासक थे आपके मैसूर के देशी राज्य के, ऑप्शन नंबर ए मैसूर का देशी राज्य राइट आंसर हो जाएगा। भारत से व्यापार प्रारंभ करने वाले प्रथम यूरोपीय कौन थे? तो सबसे पहले यूरोपीय थे पुर्तगाली, जिन्होंने भारत से व्यापार स्टार्ट किया था। निम्नलिखित में से किसने ब्रिटिश सरकार के प्रशासनिक कार्य संपादन को सरल बनाने के लिए भारत में शिक्षा के माध्यम को अंग्रेजी का प्रारंभ किया? अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम किसने बनाया? सिंपल सा क्वेश्चन, आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर लॉर्ड मैकाले ने अंग्रेजी को शिक्षा का माध्यम बनाया। ऑप्शन नंबर बी यहां पर राइट आंसर हो जाएगा। निम्नलिखित किस वर्ष भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन समाप्त कर भारतीय प्रशासन का नियंत्रण सीधा ब्रिटिश ताज के अंतर्गत हस्तांतरित कर दिया गया था? तो ईस्ट इंडिया कंपनी का समाप्त समापन हो गया था और ब्रिटिश ताज के पास भारत की सत्ता चली गई थी। ऑप्शन नंबर अठारह सौ अंठावन ईस्वी में, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद अगले साल ही। निम्नलिखित में से किसके दौर में वर्धा में सत्याग्रह आश्रम की स्थापना की गई? Option number B Mahatma Gandhi ji यहां पर इस प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा गया है वेदों की संख्या कितनी है? तो वेदों की संख्या यहां पर प्रश्न के लिए क्या राइट आंसर हो जाएगा? राइट आंसर है वेदों की संख्या चार। चारों वेदों के नाम बताइए, देखते हैं आप लोगों में से किस किस को चारों वेदों के नाम पता है। चारों वेदों के नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
इसमें आपसे पूछा गया जनजातियों को इंगित करने के लिए पहली बार आदिवासी शब्द का प्रयोग किसने, किसके द्वारा किया गया था? तो आदिवासी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था आपका ठक्कर बाप, बापा ने, ऑप्शन नंबर डी, ठक्कर बापा ने आदिवासी शब्द का सबसे पहले प्रयोग किया था। गेंगिस खान के नेतृत्व में मंगोलों ने भारत पर किसके शासनकाल में आक्रमण किया था, हमला किया था? तो गेंगिस खान भारत में जो आक्रमण हुआ था, राइट आंसर क्या हो जाएगा इस प्रश्न के लिए? इस प्रश्न के लिए आपका राइट आंसर है option number D, Mohammad bin Tughlaq के समय गेंगिस खान ने आक्रमण किया था। अगला क्वेश्चन देखिए, ब्रिटिश शासनकाल के समय जब अंग्रेज हमारे ऊपर जो है राज कर रहे थे, उस समय भारत को एक उत्पादक देश नहीं माना जाता था, मतलब बहुत ज्यादा यहाँ पर उत्पादकता नहीं होती थी ऐसा कहा जाता था। ये किस कारण से? तो ये ब्रिटिश वाणिज्य नीति है, इसके कारण से भारत को उत्पादक देश नहीं माना जाता था। ऑप्शन नंबर ए, ब्रिटिश वाणिज्य नीति के कारण। सन उन्नीस सौ उनतीस के लाहौर सत्र में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने किसके सभापतित्व में पूर्ण स्वतंत्रता प्राप्ति का लक्ष्य पारित किया? तो राइट आंसर है आपका option number D, Jawaharlal Nehru ji के नेतृत्व में पूर्ण स्वतंत्रता के लिए प्राप्ति के लिए लक्ष्य को पारित किया गया था। राजा राममोहन राय ने अपने असाधारण काम के खातिर भारतीय इतिहास में अपनी एक अलग पहचान बनाई। उनका मुख्य काम किस दिशा में था? तो राजा राममोहन राय जी का मुख्य काम था आपका समाज सुधार की दिशा में। ऑप्शन नंबर ए यहां पर समाज सुधार राइट आंसर है। अकबर के शासनकाल में केंद्रीय मशीनरी द्वारा मान्यता प्राप्त मिलिट्री विभाग का प्रधान कौन था? तो मिलिट्री विभाग बनाया था अकबर ने और उसके प्रमुख थे Mir Bakshi. Option number B Mir Bakshi प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, भगवान बुद्ध की किस स्थान पर मृत्यु हुई? तो भगवान बुद्ध की मृत्यु हुई है आपकी कुशीनगर पर, महापरिनिर्वाण कहा जाता है। Option number A right answer है। गांधी जी ने दांडी मार्च 1930 ईस्वी में किसके विरोध में किया था? तो दांडी मार्च जो यात्रा हुई थी वो हुई थी आपकी नमक पर टैक्स अधिरोपण के विरुद्ध में। ऑप्शन नंबर सी यहां पर राइट आंसर है। निम्नलिखित में से कौन काकोरी षड्यंत्र केस में केस से संबंधित है? तो काकोरी षड्यंत्र केस से आपके अशफाक उल्लाह खान संबंधित है। ऑप्शन नंबर यहां पर बी राइट आंसर है, अशफाक उल्लाह खान। निम्नलिखित में से किसका सती प्रथा के उन्मूलन में मुख्य स्थान है? तो सती प्रथा के उन्मूलन के लिए आप सभी को पता होगा, जाने जाते हैं कौन, राइट आंसर हो जाएगा आपका Lord Bentinck. Option number B Lord Bentinck right answer है। निम्नलिखित में से हड़प्पा संस्कृति का कौन सा जानवर शील या टेरिकोटा काल में काल को प्रदर्शित नहीं करता? तो टेरिकोटा काल को प्रदर्शित नहीं करता, यहां पर राइट आंसर क्या हो जाएगा ऑप्शन के लिए आपका राइसो राइनोसोरस। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा राइनोसोरस। हर्षवर्धन के समय में कौन सा चीनी यात्री भारत आया था? तो हर्ष हर्षवर्धन के समय आए थे Hiuen Tsang. Option number A Hiuen Tsang right answer है।
अजंता चित्रकारी से संबंधित है। तो अजंता चित्रकारी से आपका गुप्त काल संबंधित है। ऑप्शन नंबर डी गुप्त काल के समय अजंता की चित्रकारी हुई थी। अगला क्वेश्चन देखिए, इसमें पूछा गया निम्नलिखित में से किस भक्त संत ने अपने नजदीक भगवान की मौजूदगी को महसूस करने का माध्यम नृत्य और संगीत कीर्तन को बनाया था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा चैतन्य महाप्रभु ने नृत्य और संगीत कीर्तन को अपने नजदीक भगवान की मौजूदगी को महसूस करने का तरीका बताया था। शेरे पंजाब किसका उपनाम है? तो शेरे पंजाब उपनाम से यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, जाना जाता है option number B Lala Lajpat Rai ji को। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। रूसी क्रांति के जनक कौन थे? तो रूसी क्रांति के जनक यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपके वी आई लेनिन थे। ऑप्शन नंबर सी लेनिन, ये रूसी क्रांति के जनक जनक थे। इंडिया विंस फ्रीडम शीर्षक पुस्तक के लेखक कौन है? तो इंडिया विंस फ्रीडम ये जो पुस्तक है राइट आंसर हो जाएगा option number B Maulana Abul Kalam Azad ji की पुस्तक है। ऑप्शन नंबर बी यहाँ पर राइट आंसर है। जातक पवित्र कथा है किस किस धर्म की? तो जातक जो है ये बौद्ध धर्म की पवित्र ग्रंथ है। ऑप्शन नंबर बी पवित्र ग्रंथ है बौद्ध धर्म की। Story of my experimental with truth शीर्षक पुस्तक किसके द्वारा लिखी गई है? तो story of my experimental with truth right answer हो जाएगा, ये लिखी गई है आपकी महात्मा गांधी की के द्वारा। या फिर केवल इतना भी आ जाता है माई एक्सपेरिमेंट विथ ट्रुथ, ये भी पूछा जाता है। अगला क्वेश्चन देखिए, सूफी संप्रदाय का उद्भव कहां पर हुआ था? तो सूफी संप्रदाय का उद्भव जो हुआ था ये हुआ था इस्लाम से। ऑप्शन नंबर सी इस्लाम से राइट आंसर हो जाएगा। मोहनजोदाड़ो कहाँ स्थित है? तो मोहनजोदाड़ो ये स्थित है आपका सिंध में। Option number B Sindh Pakistan right answer है। सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई थी? तो सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी, राइट आंसर हो जाएगा गया में। ऑप्शन नंबर डी गया में सिद्धार्थ को ज्ञान की प्राप्ति हुई थी। अपने साम्राज्य के विस्तार में चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता किसने की थी? तो चंद्रगुप्त मौर्य की सहायता राइट आंसर हो जाएगा चाणक्य ने की थी। Option number C Chanakya right answer है। आदि ग्रंथ को किसने संग्रहित किया था? तो आदि ग्रंथ को संग्रहित करता जो माने जाते हैं वो माने जाते हैं आपके Guru Arjun Dev ji. Option number B right answer है। हर्षवर्धन का शासनकाल लगभग कितने वर्षों तक चला? तो हर्षवर्धन का शासनकाल लगभग चला था 40 साल तक। ऑप्शन नंबर सी 40 वर्ष राइट आंसर है। बक्सर की लड़ाई किस वर्ष हुई थी? तो बक्सर की लड़ाई जो हुई थी ये हुई थी आपकी 1764 ईस्वी में। ऑप्शन नंबर बी 1764 ईस्वी राइट आंसर है। महात्मा गांधी का जन्म 2 अक्टूबर को हुआ था। भारत के एक अन्य महापुरुष का जन्म भी इसी तिथि को हुआ था, वो कौन थे? तो महात्मा गांधी जी के साथ 2 अक्टूबर को और जन्मे थे आपके Lal Bahadur Shastri ji. Option number B यहाँ पर राइट आंसर है। चीनी यात्री फायांग किसके शासनकाल में भारत आया? तो चीनी यात्री फायांग ये आया था आपका चंद्रगुप्त विक्रमादित्य के समय। Option number C Chandragupta Vikramaditya right answer है। भारत में दास वंश की स्थापना किसने की? तो बी कुतुबुद्दीन ऐबक ने दास वंश की स्थापना की थी।
वराहमिहिर थे एक महान, बताइए क्या थे वराहमिहिर? राइट आंसर हो जाएगा वराहमिहिर थे आपके ज्योतिषी, ऑप्शन नंबर डी ज्योतिषी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा वराहमिहिर एक महान ज्योतिषी थे। महावीर जी की मृत्यु कहां पर हुई थी? तो महावीर जी की मृत्यु यहां पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर आपका डी, पावापुरी में महावीर जी की मृत्यु हुई थी। Option number D Pawapuri right answer है। मुगल शासकों का सही का, का, कालानुक्रम क्या है? तो मुगल शासकों का सही कालानुक्रम राइट आंसर हो जाएगा सबसे पहले थे आपके बाबर, उसके बाद हुमायूं, फिर अकबर, जहांगीर, शाहजहां। और यही पांच जो है मेन है, इन्हीं पांचों के बारे में बहुत ज्यादा पूछा जाता है, बाबर, हुमायूं, अकबर, जहांगीर, शाहजहां। निम्नलिखित में से उस युग्म को पहचानिए जो सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन दिए गए हैं उसमें से एक कोई सुमेलित नहीं है, वो आपको पहचानना है। चलिए देखते हैं। नेताजी सुभाष चंद्र बोस को कहा जाता था, बिल्कुल सही है। सीमांत गांधी, अब्दुल कलाम, अबुल कलाम आजाद, सीमांत गांधी, तो यहां पर आपका ऑप्शन नंबर बी गलत है। सीमांत गांधी कौन कहलाते थे, अब आपको कमेंट करके बताना है सीमांत गांधी किसको कहा जाता था। ऑप्शन नंबर बी यहां पर गलत आंसर है, ठीक है। बाकी देशबंधु की उपाधि चितरंजन दास, सी आर दास बिल्कुल राइट आंसर है। दीनबंधु सी एफ एंड्रयूज, ये भी सही आंसर है। ऑप्शन नंबर बी यहां पर गलत है। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए। पुरी स्थित विश्व प्रसिद्ध जगन्नाथ मंदिर किस वंश के शासकों ने बनवाया था? तो जगन्नाथ मंदिर जो बनवाया गया था, राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर यहां पर आपका डी, गंग वंश के शासकों ने जगन्नाथ मंदिर बनाया था। ऑप्शन नंबर डी सही आंसर है। प्रार्थना समाज की स्थापना में किसने सर्वाधिक योगदान दिया था? तो प्रार्थना समाज की स्थापना में यहां पर राइट आंसर हो जाएगा option number Atmaram Pandurang ji, option number यहां पर डी सबसे ज्यादा विशेष योगदान दिया था। किस विद्वान ने सर्वप्रथम हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों को खोजा था? यहां पर राइट आंसर हो जाएगा हड़प्पा सभ्यता के अवशेषों को खोजने का श्रेय जाता है आपका ऑप्शन नंबर दयाराम साहनी जी को, ऑप्शन नंबर यहां पर डी राइट आंसर है। भारत में अठारह सौ बयासी ईस्वी में स्थानीय सुशासन का स्थापना किसने की? तो स्थानीय सुशासन की स्थापना की गई थी यहाँ पर राइट आंसर रिपन द्वारा, option number B Ripon right answer है। कृष्णदेव राय कहाँ के राजा थे? तो कृष्णदेव राय यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ये आपके विजयनगर के राजा थे, option number C right answer है। बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला कौन थी? तो बौद्ध धर्म ग्रहण करने वाली पहली महिला थी आपकी Gautami, option number C right answer है गौतमी। प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की थी? तो प्रार्थना समाज की स्थापना यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा आपका Keshav Chandra, option number C Keshav Chandra ने की थी। सागा दावा किस धर्म का पर्व है? तो सागा दावा ये पर्व है आपका बौद्ध धर्म का, ऑप्शन नंबर ए बौद्ध धर्म राइट आंसर है। वास्को डी गामा कहाँ का रहने वाला था? तो वास्को <clears throat> वास्को डी गामा पुर्तगाली था, ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए पुर्तगाली राइट आंसर है। प्रसिद्ध घोड़ा, तो चेतक घोड़ा ये है आपका महाराणा प्रताप जी के घोड़े का नाम था Chetak, option number D Chetak Maharana Pratap ji का घोड़ा था। औद्योगिक क्रांति सबसे पहले किस देश में हुई थी? तो औद्योगिक क्रांति सबसे पहले हुई थी आपकी ऑप्शन नंबर यहाँ पर इंग्लैंड में, option number B right answer है इंग्लैंड।
इनमें से किसने राष्ट्रगान का अंग्रेजी रूपांतरण किया था? तो राष्ट्रगान का अंग्रेजी रूपांतरण किया था रविंद्रनाथ टैगोर जी ने। ऑप्शन नंबर यहां पर भी राइट आंसर है। अठारह सौ सत्तावन ईस्वी के विद्रोह के दौरान भारत का गवर्नर जनरल कौन था? तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के दौरान लॉर्ड कैनन गवर्नर जनरल थे। Option number C right answer है। कम्युनल अवार्ड दिया गया था किसको, किसके द्वारा? तो कम्युनल अवार्ड दिया गया था, ये दिया गया था आपका मैकडोनल्ड द्वारा। Option number C MacDonald right answer है। गांधी जी ने असहयोग आंदोलन वापस लिया था किसके बाद? तो गांधी जी ने चौरा चौरी घटना के बाद, चौरी चौरा घटना के बाद असहयोग आंदोलन वापस लिया था। Option number A right answer है। वंदे मातरम गीत सर्वप्रथम प्रकाशित हुआ था, तो वंदे मातरम गीत सबसे पहले आनंद मठ में प्रकाशित हुआ था। ऑप्शन नंबर डी आनंद मठ प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। चंद्रगुप्त द्वितीय ने युद्ध किया था, तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने युद्ध किया था शकों से। ऑप्शन नंबर ए शकों के साथ उनका युद्ध हुआ था। चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में यूनानी ग्रीक राजदूत कौन था? तो यूनानी ग्रीक राजदूत उसका नाम था आपका option number Megasthenes. Option number B यहाँ पर मेगास्थनीज राइट आंसर है। सारनाथ में किसने पहला अपना धर्मोपदेश दिया था? तो सबसे पहला धर्मोपदेश सारनाथ में दिया था, तो option number A Buddha ji right answer हो जाएगा। सारनाथ में सबसे पहला उपदेश दिया था। मनसबदारी प्रणाली शुरू करने का मुख्य उद्देश्य क्या था? तो मनसबदारी प्रणाली जो शुरू की गई थी वो की गई थी सेना को सुव्यवस्थित करने के लिए। ऑप्शन नंबर सी सेना को सुव्यवस्थित करने के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, मुगलों की राज्य भाषा कौन सी थी? तो मुगलों की राजभाषा यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा फारसी थी। ऑप्शन नंबर सी फारसी प्रश्न के लिए राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। टीपू सुल्तान के, टीपू सुल्तान ने शासन किया था, तो टीपू सुल्तान जो है राइट आंसर हो जाएगा। ये थे आपके श्रीरंगपट्टम से शासन किया था उन्होंने। Option number A right answer है। जजिया कर को समाप्त किया था, तो जजिया कर को समाप्त किया था आपका अकबर ने। Option number C Akbar right answer है। सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता क्या थी? तो सिंधु घाटी सभ्यता की मुख्य विशेषता नगर आयोजन, नगर नियोजन, बहुत बढ़िया तरीके से ऑप्शन नंबर ए, ये सभी उसी में आ जाएंगी, नगर आयोजन में ये सभी चीजें आ जाएंगी। Option number A right answer है। सिंधु घाटी के लोग पूजा करते थे, तो सिंधु घाटी के लोग राइट आंसर हो जाएगा। ये आपका पशुपति जी की पूजा करते थे। Option number C right answer है। सातवाहन वर्तमान में किस प्रदेश से संबंधित है? तो सातवाहन वंश जो है ये आपका संबंधित है आंध्र प्रदेश से। Option number B Andhra Pradesh right answer है। शुंग वंश की स्थापना किसने की थी? तो शुंग वंश की स्थापना की थी आपकी पुष्यमित्र ने। Option number D Pushyamitra Shunga ने शुंग वंश की स्थापना की। सूफी संप्रदाय कौन से धर्म में विकसित हुआ था? तो सूफी संप्रदाय जो था ये मुस्लिम धर्म में विकसित हुआ था। ऑप्शन नंबर बी मुस्लिम धर्म राइट आंसर है। भारत में प्रथम अफगान शासक की स्थापना किसने की थी? तो प्रथम अफगान शासन ये बसाया था आपका राइट आंसर हो जाएगा बहलोल लोधी ने। Option number A Bahlol Lodhi. निम्नलिखित में से कौन सुमेलित है? तो सुमेलित है पूछा गया है, तो यहाँ पर चौहान जो थे दिल्ली, बिल्कुल राइट आंसर है।
ऑप्शन नंबर ए सुमेलित है, बाकी तोमर, परमार, कलचुरी यहाँ पर गलत दिए हुए तीनों के। निषाद बाग बनवाया था, तो निषाद बाग जो बनवाया था ये बनवाया था जहांगीर ने। Option number B right answer हो जाएगा। किसने कहा था मध्यरात्रि की टंकोर टंकार पर जब संसार सोता है भारत अपने जीवन व स्वतंत्रता के लिए जाग उठेगा? ये वाक्य थे आपके ऑप्शन नंबर पंडित जवाहरलाल नेहरू जी के। ऑप्शन नंबर सी सही आंसर हो जाएगा। और ये रहा आज का आखिरी क्वेश्चन, व्यक्ति भोजन इकट्ठा करने वाली अवस्था से भोजन उत्पाद करने वाली अवस्था में कब पहुंचा था? तो पहले हम इकट्ठा करते थे, उसके बाद खुद फसल लगाने लगे, और ये जो अवस्था थी ये थी आपकी नवपाषाण युग में। ऑप्शन नंबर सी। आपके लिए सरप्राइज क्वेश्चन है, प्राचीन काल में कलिंग का महान शासक निम्नलिखित में से कौन था? कलिंग का महान शासक, मैं आपको दो ऑप्शन दे रहा हूं, चलिए आप खुद बताइए। चारों ऑप्शन इजी हैं, दो ऑप्शन नहीं जुटनी है, क्वेश्चन बिल्कुल इजी है। कमेंट बॉक्स में बताइए कलिंग का महान शासक इनमें से कौन सा था। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपने ख्याल रखिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो, बहुत बहुत धन्यवाद।